दोस्तों नमस्कार जैसर्यक्ष्णा, जैसर्य राधे दोस्तों, आज हम बात करेंगे शिंग यानि लीयो साइन वालों के लिए जुलाई मन्त कैसा रहने वाला है आपका रासी फल क्या कहता है सिंग रासी वालों जुलाई 2021 आपका पूरा महीना कैसा जाने वाला है आपके सिक्षा की स्थिति आपके स्वास्त की स्थिति आपके करियर की स्थिति आपके हर प्रकार की स्थिति के बारे में हम चर्चा करेंगे बिजनिस ब्यापार इत्यादी के बारे में चर्चा करेंगे जौब इत्यादी क नहीं देख सकते हैं अब रासीफन शुरू करते हैं चार ग्रहों के रासी परिवर्तन के साथ में और पांच परिवर्तन होंगे क्योंकि बुद्ध का दो बार परिवर्तन होगा तो ये पांच परिवर्तन आपके जीवन में कितना परिवर्तन लाएंगे बताते हैं आपको संतान बुरी संगत में पढ़ चुकी है आपके तो बहुत अच्छी संभावने बनती कि आप उसे समझा करके एक अच्छी संगत में अच्छी स्थिति में ला सकते हैं अगर किसी प्रकार से आपको कोई यसी बात पता लगती है कि आपके बच्चों के द्वारा कुछ गलत किय आपको उस पर ज्यदा ओवर्यक्ट नहीं करना है उन्हें समझाना है आपके बच्चे बहुत ी समझधारी से पहसरा लेंगे और वह आपकी बात को मानेंगे और समझ जाएंगे आपको विशेस रूप से अपनी बच्चों के साथ में मारपीट बिल्कुल नहीं करनी है बच्चों पर जोर ज़वर्जस्ती बिल्कुल भी नहीं करनी है और आपके लिए अगर संतान की स्थिती बन रही है तो संतान में बाधावत्पन भी हो सकती है कोई गरपात की स्थिथी भी बन रही है इसलिए बहुत द्यान रखें अगर आप गरबती महला है बिशस रूप से और आपके लिए स्वास्ती के स्थिती बहुत अधिक मात्राओं बिगड़ सकती है स्वास्त खराब होनी की स्थिती बन रही है जुखाम इत्यादी बुखार इत्यादी या अचानक से आपको बहुत बड़ी बीमारी या कोई गंभीर रोग के आप सिकार हो जाएं या कोई गंभीर रोग आपको बहुत दिनों से है और उसे आप नजर अंदाज कर रहे थे उससे प्रॉब्लम आपकी बढ़ सकती है इसलिए बहुत ध्यान रखें, बहुत ही सावधानी से कोई भी अगर नेड़ा लेते हैं, सावधानी से लें, इलाज करवाएं, लापरवाही बिलकुल न करें मुकदमे इत्यादी में बिजय की स्तिती बन रही है, कोई सत्रू आपसे परेशान हो जाएगा, कोई सत्रू आपसे हतास हो जाएगा और कोई सत्रू जो आपके रास्ते रोपे हुए था जो आपके प्रति रोज-्रोज शड़ियंत्र करता था वो सत्रू आपसे हार मान जाएगा इस्तिती बहुत अच्छी है कर्ज लेना पड़ सकता है कर्ज की स्तिती बन रही है और बिसेस रूप से आपको अपनी बाणी पर बिसेस नियंत्रड रखना होगा किसी को कर्ज देना नहीं है पैसा दे देते हैं तो फस जाएगा मुकर्द में त्यादीव हैं बिजय जरूर होगी लेकिन सत्रू सड़ें अंत्र करेंगे 20 जुलाई तक उसके बाद में इस्तितियें काफी अच्छी हो जाएगी आपके लिए देखा जाए तो बहुत अधिक मात्रा में पार्टनर्जिप के व्यापार में प्रोजेक्ट मिल सकते हैं लाव हो सकता है धनलाव के उस्तितियें बहुत अच्छी हो जाएगी लाव ही लाव होगा बस ध्यान रखना अपने भीहवियर पर और अपने नेड़े पर नेड़े कोई भी लेते हैं सोच समझ के लिए लव लाइफ और मेरिट लाइफ के वारे में जानना चाते हैं तो दूसरे चैनल पर जा सकते हूं वहाँ पर आपको जानकारी देते हैं आपकी लव लाइफ और मेरिट लाइफ कैसे रहने वाली है बहुत कुछ खास इस्तितियां हैं लव लाइफ की बहुत इस्तिती अच्छी होने वाली है क्या इस्तिती अच्छी होंगी सब कुछ डिटेल में आपको 10-12 मिनट के वीडियो में अपिसोड में बताते हैं आपको तो उस चैनल को आप जाकर के बिजिट कर सकते हैं चैनल का नाम है लव टिप्स विद अतुल जी उस पर जा सकते हैं चैनल का लिंक आपको डिस्क्रीशन मिल जाएगा यहाँ पर देखा जाए तो आपको कोई मकान इत्यादी खरीदना है तो वहाँ पर बाधाउत्पन हो सकती है बाहा नित्यादी खरीदते हैं तो उसमें भी डिले हो सकते हैं कुछ कारे बिलंबित हो सकते हैं खास करके आपके लग्जरी लाइफ से सम्मंदित अगर कोई करते हैं व्यूटी पालर से सम्मंदित कारे करते हैं उसमें आपको काफी ठीक धनलाब हो जाएगा पहले से स्थितियां काफी बैतर होंगी और अगर fashion designer हैं आपको या artist हैं तो आपको काफी अच्छी उन्नती देखने को मिलेगी career में एक अच्छा growth देखने को मिलेगा एक अच्छी उचाई आपको देखने को मिल जाएगी और जो career start कर रहे हैं उसमें आपको काफी फाइदा होने वाला है और आपके वहाँ पर काफी growth आपको नजर आ जाएगी एक बहुत बिसे सावधानी रखनी होगी किसी प्रकार्ट से अगर कोई promotion इत्यादी चाहते हैं तो अपने behavior पर बहुत ज़्यादा आपको control रखना होगा behavior खराब होने के वज़े से promotion आपका रोका जा सकता है कोई transfer इत्यादी करवाना चाहते हैं तो हो सकता है उसमें कोई दिक्कत नहीं है कोई परिवर्तन ले सकते हैं बिदे स्यात्रा हो सकती आपके ले स्तिती बन रही है और आपको बिसेश रूप से ब्यापार में लाब होगा लेकिन ब्यापार में निवेस करना बहुत जरूरी है और ब्यापार में कुछ बदलाब करने की आवसकता बहुत जरूरी है ब्यापार में कुछ निवेस, कुछ बदलाब आपके ब्यापार को फिर से सुचारू रूप से आगे बढ़ाएंगे तो ये इस्तिति आपके लिए बनती है अगर हम सरकारी चेत्री की बात करते हैं तो वहाँ पर इस्तितियां सामान रहेंगी सरकारी नोकरी के लिए अगर तयारी कर रहे हैं सरकारी नोकरी के लिए इंटर्व्य उत्यादी में जाते हैं वहाँ पर आपको सफलता प्राप्त हो सकते हैं लेकिन कारी ज़्यादा बिलंबित हो सकते हैं और सरकारी कारे में बिलंब बहुत ज़्यादा देखा ही जाता है तो आपके लिए स्तितिया जायतर बंती रहती है तो उससे ज़्यादा परेशानी नहीं होगी लेकिन हाँ एक आसा जो जगी थी वो थोड़ा सा निरासा में बदल जाएगी सरकारी नौकरी के लिए अगर प्रियास कर रहे हैं तो प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन की संभावनाय बनेगी बहुत के साथ संबंद अच्छे होंगे प्राइवेट सेक्टर में इस चीज का विशेश ध्यान देना होगा आपको कि किसी प्रकार से अगर आप प्राइवेट सेक्टर में मेनेजमेंट से संबंदित कारे रहे है तो वहाँ पर आपको लापरवाही नहीं करनी है, काम के प्रती अपने बिल्कुल ही बहुत ही दृड़ता से कारे करना है और हर प्रकार से management को बहुत अच्छी तरीके से समालना है अगर hotel से संबंदित business है तो वहाँ पर आपको काफी लाब होगा, बस आपको कुछ नियम, कुछ फेर बदल आपको करने होगे business में, कुछ नियम बदलने होगे अपने ग्रहकों की आपको पूरी तरह से इस्तिती को समझना होगा, वो क्या चाहते हैं और उनके according ही आपको नियम बदलने होगे तब आपके business में काफी अच्छी growth आपको देखने को मिलेगी, तो ये इस्तिती आपकी रहने वाली है हाँ, इस चीज़ का ध्यान रखना, किसी भी प्रकार से कोई मुकद्मा इत्तियादी चल रहा है, तो उसमें बहुत ज़्यादा लापरवाही न करें, बहुत ध्यान रखें और मुकद्मे में कोई भी ऐसा सडियंत्र जो आपके लिए हो जाए, और आप मुकद्मे में बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएं, और आपके काम बढ़ जाएं, इसलिए बहुत ध्यान रखना, सत्रू को बिलकुल भी कमजोर नहीं समझना, सत्रू को बहुत ही seriously ले करके उसके प्रती कोई भी उसका कोई भी सडियंत्र हो से फैले ही फेल करना होगा आपको इस चीज़ का विशेश ध्यान रखना होगा, दोस्तों यह था आपका रासिफल, अगर रासिफल पसंदा आए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सेर करें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार